गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल वर्चुअस में। मैं Dhruv Dhankar, former S B I P O, आज फिर से आप लोगों के लिए एक और RRB PO interview experience लेकर आया हूँ। हमारे एक कैंडिडेट जिन्होंने INTERVIEW दिया है, उनका डिटेल एक्सपीरियंस मैं आपके साथ जो जो क्वेश्चंस पूछे गए, क्या माहौल रहा पूरा INTERVIEW का, पैनलिस्ट का क्या एटीट्यूड था, क्या बिहेवियर था, कैसे कैसे गया, सारी बातें हम इन डिटेल करेंगे। So let's start the session. अब सबसे पहले एंटर होते ही उनसे पूछा गया कि आपके नेम का मीनिंग क्या है, उसका ओरिजिन क्या है। तो ये क्वेश्चन वो पहले से प्रिपेयर करके गए थे और आपको भी मैंने कहा है ये बात कि आप अपने नेम का मीनिंग, ओरिजिन और उसके बारे में कुछ बातें प्रिपेयर करके डिटेल में जाइएगा, एक अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। देन इनसे पूछा गया कि अभी एक दो दिन पहले ही टीवी पे एक बड़ी डिबेट थी रिगार्डिंग इस्लामिक स्कूल, मदरसा के रिगार्डिंग जो डिबेट थी, आ, उसके बारे में आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। अब इस पे थोड़ा सा मैं कॉन्टेक्स्ट दे देता हूँ। ये एक आ, मुस्लिम है तो उनसे ये सवाल स्पेसिफिकली पूछा गया था। देन इन्होंने पोलाइटली मना कर दिया कि सर मैं ट्रेन में था इसलिए इसके बारे में मैं नहीं देख पाया। देन मूविंग ऑन, इनसे इनके एजुकेशन के बारे में पूछा गया तो उन्होंने बताया कि सर मैंने अपनी स्कूलिंग किशनगंज से की है और मैंने अपनी graduation New Delhi physics honours में की है फ्रॉम जामिया मिलिया इस्लामिया। ठीक है। देन इनसे पूछा गया कि ये जो जामिया मिलिया इस्लामिया है, अभी रिसेंट न्यूज़ में इसका नाम आया था, इन प्लेसेस का नाम था, तो उसका कारण क्या था। तो उन्होंने बताया कि सर एनआरसी और सीडब्ल्यूए का जो प्रोटेस्ट है उनके कारण ये न्यूज़ में था। देन इसके बाद आगे एक पैनलिस्ट ने इनसे पूछा कि पीएसएल क्या है, पीएसएल के बारे में बताइए। देन उनसे पूछा गया कि जो की सेक्टर्स हैं वो क्या हैं पीएसएल की, वो बताया गया इसमें से वो सारे सेक्टर्स के बारे में मेंशन नहीं कर पाए, कुछ ही सेक्टर्स बता पाए थे। देन इनसे पूछा गया कि डिफरेंट जो टारगेट सेट्स रहते हैं डिफरेंट बैंक्स के लिए वो क्या है, target sets for different banks पूछा गया, ये उन्होंने बहुत करेक्टली अच्छे से बता दिया। देन इनसे पूछा गया what is the difference between a cheque and a draft, ये इन्होंने बहुत आराम से बताया। Then they asked about the functions of RBI and NABARD, इसमें इन्होंने डिटेल्ड आंसर दिया और आंसर के बीच में कोऑपरेटिव बैंक का जिक्र हुआ तो उससे रिलेटेड फॉलोअप क्वेश्चन थे, जैसे कि पूछा गया what is cooperative bank. Then इनसे पूछा गया कि कोऑपरेटिव बैंक को लाइसेंस कौन देता है। ये कुछ दो फॉलोअप क्वेश्चन थे जिनका आंसर उन्होंने बहुत अच्छे से दे दिया और पूरा का पूरा INTERVIEW यहीं पर क्या हो गया, कंक्लूड। छोटा INTERVIEW था, छः एक मिनट में कंप्लीट हो गया था। आ, एक आध क्वेश्चन को छोड़ के बाकी सभी क्वेश्चंस का आंसर उन्होंने बहुत ही कॉन्फिडेंटली बहुत अच्छे से दिया। तो मेरे नज़रिए से एक बहुत ही अच्छा INTERVIEW था और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि INTERVIEW में इनका मार्क्स जो रहेगा वो अच्छा मार्क्स रहेगा। ठीक है। अब जैसे ही मुझे और भी INTERVIEW एक्सपीरियंसेस मिलते हैं, बाकी स्टूडेंट्स जो हैं मेरे जो अभी INTERVIEW दे रहे हैं 28 फरवरी या 1 मार्च तक शायद INTERVIEW चल रहे हैं, तो तब तक जो जो मुझे मिलते जाएंगे आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँगा। एक छोटा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये कि आ, ये सारे के सारे सेशंस एक साथ आपको एक प्लेलिस्ट में मिलेंगे INTERVIEW वीडियोस के नाम से। वो प्लेलिस्ट आप ज़रूर कंप्लीट कीजिएगा अगर आप INTERVIEW के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। सिर्फ RRB PO के लिए नहीं, आगे IBPS PO के भी इंटरव्यूज रहेंगे, SBI PO के ऑलरेडी आपके कॉल लेटर्स आउट हैं, आपको अपनी डेट्स पता है, मार्च के फर्स्ट वीक में कंप्लीट होंगे, एक से लेकर सात मार्च तक, तो उसके लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो उसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट सेशंस रहेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आज के सेशन में इतना ही। Now that's all for today session. Take care.